नमस्कार, मैं सुनील अंजाना Jaagosamaj channel में आपका स्वागत करता हूँ। आज हमें दिल्ली के खानपुर सफाई आयोग में राष्ट्रीय सफाई आयोग चेयरमैन मनहर झाला जी जो हमारे साथ में हैं। हम आपको बता दें कि जब से मनहर झाला जी चेयरमैन बने हैं, राष्ट्रीय चेयरमैन बने हैं, तब से उन्होंने सिर्फ एक मिशन को जो है अंजाम दिया है कि वो हर स्टेट में जाकर जो भी सफाई आयोग अपना रिव्यू उनका लेने और उनका जो काम करने का जो तरीका है और जो नगर निगम के अंदर जो अधिकारी होते हैं, बड़े अधिकारी होते हैं, वो किस तरीके से काम कर रहे हैं और क्या सुविधाएँ जो है सफाई कर्मचारियों को दे रहे हैं, उनकी सुनवाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो मनहर झाला जी जो है वो हर स्टेट में जा रहे हैं और उनका रिव्यू ले रहे हैं और तुरंत एक्शन ले रहे हैं और उनको फटकार भी कई स्टेट में जो है अधिकारियों को लगा चुके हैं। तो चेयरमैन साहब जो है वो कमिश्नर से लेकर और chief secretary, principal secretary, chief secretary के पास जाते हैं और उनसे खुलकर जो है वो सफाई कर्मचारियों की जो है वो समस्याएँ रखते हैं और उनके सामने बिल्कुल एकदम बेबाक होकर जो है वो सफाई कर्मचारियों का जो है वो सहयोग करते हैं। सर, आपने कल भी एक मीटिंग ली है सचिवालय में, तो उस मीटिंग में क्या रहा और आपने क्या मुद्दा रखा?
देखिए, हमारा राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग 16 मार्च 2017 को माननीय मोदी साहब ने हमें चेयरमैन बनाया। तभी से जिस तरह से मोदी साहब पूरे देश में काम कर रहे हैं और छोटे से छोटे आदमियों को न्याय मिले और सबका साथ सबका विकास का उनका जो मंत्र है वो सफल हो, उसी के लिए हमारा आयोग और हम काम कर रहे हैं। और हमने आते ही स्टेट लेवल रिव्यू की एक शुरुआत की और कल हमने 24 को 24 सितंबर 2019 को हमारा ये स्टेट लेवल रिव्यू दिल्ली का हुआ और हमने पहले सफाई कर्मचारी के यूनियन को सुना और उनके पास से सारी समस्याओं को लेकर हमने अधिकारियों के पास वो सारी समस्याओं को रखा।
हम्म।
आपको बताते हुए मुझे खुशी होती है कि ये रिव्यू मीटिंग में स्टेट के चीफ सेक्रेटरी रहते हैं और प्रिंसिपल सारे विभाग के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहते हैं, जो पॉलिसियाँ बनाते हैं, जिनका पूरा पूरा स्टेट जिन पर अमल करता है।
जी।
तो कल हमारी मीटिंग वहाँ हुई, हमारे चीफ सेक्रेटरी भी रहे, सारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी रहे और हमने दिल्ली में खास करके मैं जो हाथों से मेला ढोने की भी प्रथा जो आज भी चल रही है।
हम्म। जी।
तो दिल्ली प्रदेश में भी जो दिल्ली हमारा कैपिटल है, फिर भी ऐसे पूरे देश दिल्ली की तरफ़ देख रहा है, तब यहाँ भी मैनुअल स्केवेंजिंग हो रही है।
हम्म।
तो ये पचास लोग जो रीसर्वे हमारे सोशल जस्टिस के विभाग से, हमारे मंत्रालय से रीसर्वे का जब से ये आदेश हुआ है और उसमें दिल्ली में पचास मैनुअल स्केवेंजर पाए गए।
हम्म।
तो हमने पूछा कि आपने उसके लिए रिहेबिलिटेशन के लिए, उनके पुनर्वसन के लिए क्या किया? तो जानकारी मिली कि कुछ नहीं किया। तो हमने सीधा ही दिशा निर्देश दिया कि आप तुरंत एक हफ़्ते में हर एक के अकाउंट में चालीस हज़ार डालना है, उनको जॉब देना है, उनको स्किल ट्रेनिंग देनी है, उनको घर भी देना है और उनके बच्चों की पढ़ाई के लिए स्पेशल स्कॉलरशिप भी देनी है। तो ये चीफ सेक्रेटरी ने हमारी बात को बर, आ, सुना और सारे अधिकारियों को बताया कि एक वीक के अंदर ये सारी चीज़ें हमें आयोग ने जो दिशा निर्देश दिए उन पर हम एक हफ़्ते में हम सबको ये दे देंगे।
हम्म। मतलब इस पे अमल हो चुका है।
बिल्कुल वहाँ चीफ सेक्रेटरी ने उसको हम आ, करने की हमें आश्वासन दिया और अमल भी हो चुका है।
जी।
दूसरी बात आ, हमारा जो एम एस एक्ट में मैनुअल मैनुअल स्केवेंजिंग भी होता है और अब ज़्यादातर पूरे देश में सीवर डेथ के लिए चर्चा है।
हम्म।
आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने भी अभी अभी एक फटकार लगाई है और ज़्यादातर ये सीवर डेथ है दिल्ली में हो रहा है।
जी।
मैं जब से आया हूँ तो इतने समय में अड़तीस लोग सीवर में मर चुके हैं।
जी।
अगर मैं स्पॉट विजिट नहीं करता तो उनकी पहचान नहीं होती।
आप दिल्ली दिल्ली की बात कर रहे हैं।
हाँ ये पूरे दिल्ली की मैं पूरे दिल्ली की बात कर रहा हूँ। तो अगर मैं उस वक्त वहाँ नहीं जाता स्पॉट में तो शायद वो उनको न्याय नहीं मिलता।
हाँ इग्नोर किया जाता है।
तो इग्नोर किया जाता।
जी जी।
तो आज मेरे जाते ही सारे लोगों, सारे अधिकारी मेरे साथ रहे और मैंने सारी कार्रवाई करने का निर्देश दिया।
हम्म।
तो सबको ये कोशिश हमारी रही कि सबको जो नियम है सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट के विक्टिम को फैमिली के दस लाख देना है।
हम्म।
तो ये छियालीस लोगों को हमारी आ, काम की वजह से छियालीस लोगों को ये दस लाख मिल चुका है।
जी।
अभी अट्ठारह लोग बाकी है उसमें से भी। कल हमारा रिव्यू मीटिंग में ये चीज़ बाहर आई कि अभी भी अट्ठारह लोग बाकी रहे तो हमने उस पर सख्त कार्रवाई की और हमने कहा कि इस इनको भी तुरंत ही जो पैसा देना बाकी हो उनको दिया जाए।
हम्म। अच्छा कौन से सन सन तक के आप बता रहे हैं सर जो डेथ हुई है?
ये डेथ हुई है 1993 से अभी तक जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है।
अच्छा।
और मैं जब 2017 से 19 तक अड़तीस मौतें हुई तो ये सब मिलाकर सिक्सटी फोर मौतें हो गई।
हम्म।
उसमें से अठारह अठारह लोगों को अभी भी पैसा देना उनका पुनर्वास बाकी है। तो हमने कहा है कि जल्द से जल्द उनके परिवारों को ये दस लाख दिए जाए, उनको घर दिया जाए, उनको जॉब अपॉर्चुनिटी दी जाए, उनके बच्चों को वही जो मैनुअल स्केवेंजिंग में जो रिहेबिलिटेशन का जो नियम है वो उन पर भी लागू होता है।
हम्म।
तो हमने कहा है कि ये भी हमें तुरंत ही कार्रवाई करके हमें रिपोर्ट करिए।
हम्म। जी।
साथ साथ हमने एक और बात भी डाली कि आप जब एफआईआर करते हो तो हमारा एमएस एक्ट लगाना चाहिए, जो खास करके सुप्रीम कोर्ट का ये कानून बना है और इसके डालने से सीवर डेथ के लोगों को जो भी लाभ है, रिहेबिलिटेशन का जो नियम उनको इम्प्लीमेंट कर, करना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
तो ये भी हमने कहा।
जी।
साथ साथ में अगर मरने वाला शेड्यूल कास्ट है या शेड्यूल ट्राइब है तो ऐसी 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 एक्ट लगाइए तो उनका भी उनको लाभ मिले। तो ये सारी चीज़ें हमने उसको दिशा निर्देश दी और कड़ी कार्रवाई करने का हमने वहाँ पे उसको बोला है।
अच्छा, आगे से आपकी क्या सख्त हिदायत रहेगी कि ये मौतें ना हो?
इसके लिए भी हमने कहा है कि ज़्यादातर देखिए अभी दिल्ली सरकार में एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे आते ही अड़तीस मौत जब हो गई तो हमने एलजी साहब से मीटिंग मांगी।
हम्म।
हमने कहा कि दिल्ली में ये हो रहा है तो पूरे देश में संदेश गलत जा रहा है। तो उस वक्त एलजी साहब ने बोला कि आप, आप क्या चाहते हैं, हम आपकी बात हम उस पर चलेंगे। तो मैंने कहा इसको मैकेनाइज करिए ताकि कोई मैन्युअली ना जाए, कुछ की मौत ना हो।
हाँ।
तो उसमें भी हमने कहा कि आप मैकेनाइज तो करेंगे, साथ साथ मशीनें जो आएगी वो मशीनों का काम भी उन्हीं लोगों को मिले जो परंपरा से काम करते आ रहे हैं, जो शिविर में जिनकी मौतें हुई है उन्हीं को मिलना चाहिए ताकि ताकि उनका रोज़गार चल सके।
हम्म। जी।
तो ये भी मेरी बात मानी कि जो टेंडर हुआ उसमें भी ये क्लॉज डाला गया।
अच्छा झाला साहब, इस पे ए, आप जो कह रहे हैं कि मशीनें सिर्फ उनको मिलनी चाहिए, या तो सफाई कामगार से जुड़ा हो या फिर वाल्मीकि समाज का हो, आप यही कहना चाहते हैं। तो इसमें भी उंगलियां उठी थी अभी दिल्ली में कि जो ये मशीनें जो जिसके नाम की थी, अभी उंगलियां उठी थी कि ये उसको मिली है जिसका सफाई कर्मचारी से कोई लेना देना नहीं है और सफाई कर्मचारी के काम से और वाल्मीकि जाति से भी उसका कोई लेना देना नहीं है, वो फिर भी उन लोगों को जो है वो नाम लिस्ट में पाए गए थे। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, आपकी तरफ से क्या मेमोरेंडम दिया गया था?
अभी जो मशीनें 200 मशीनों का जो हम मेरे कार्यकाल में मेरे आ, मेरे काम से ही एलजी साहब ने ये टेंडर निकाला था और उसकी 200 मशीनें भी आई और उसमें भी एक सौ सोलह मशीनें बांटी गई। उसमें से हमारे नौ लोगों को जो शिविर मेरे सिर्फ नौ लोगों को मिला और, और सब मिलाकर सफाई कर्मचारी को भी मिला।
तीस से ज़्यादा तो ये मिलाकर चालीस पैंतालीस लोगों को ही मिला।
हम्म।
बाकी तो सब S C S T O B C और जनरल लोगों को दिया गया।
आप सुन रहे हैं ये क्या कह रहे हैं? ये हकीकत है और इस पर जो आरटीआई भी कई लोगों ने लगाई थी और सीबीआई तक जो है वो लोगों ने अपनी पिटीशन डाली है और मगर ये क्या करना सही है? क्या जो वाल्मीकि जाति है, क्या हमेशा इनका हक छीना जाएगा? क्या हमेशा इनको वंचित रखा जाएगा? जो इनका हक है, क्या सफाई कर्मचारी जब सर पे मैला ढोते थे, जब कच्ची लैट्रिनें होती थी, कच्चे शौचालय होते थे, तब हमारी माताएं बहनें, हमारी दादियाँ तब ये काम करती थी, तब बारिश में उनके ऊपर भी वो आता था, तब तो लोग कहते थे बड़ा गंदा काम है, इसको तो हम नहीं करेंगे। मगर जब जब झाला जी जैसे और बाकी लोगों जैसे जो अब सुविधाएं जब देते जा रहे हैं, तो अब इस काम को जो है लोग छीन रहे हैं इनसे, वाल्मीकि समाज से और वह सफाई कामगार समाज से जो है वो काम छीना जा रहा है। मगर ये जो है गलत है। और झाला जी, इसमें आप क्या लड़ाई आप लड़ रहे हैं?
देखिए, हमने, आपने बताया कि मशीनें जो जिसको मिलनी थी उसको नहीं मिल रही है तो हमने वहाँ ही एक दिशा निर्देश दे दिया कि जो पचास लोग मैनुअल स्कैवेंजर पाए गए हैं और चौंसठ लोग जो सीवर में मरे, उन्हीं परिवार को आप ढूंढिए, उन्हीं परिवार को बाकी की मशीन दीजिए ताकि उनका पुनर्वसन हो सके।
जी।
और कभी भी आप और भी देना चाहें तो ये सफाई कर्मचारी को ही मिले जो ट्रेडिशनली जो परंपरा से एक गंदा काम करते आ रहे हैं और उनका ही अधिकार है। तो तो ये भी मेरी बात मानी।
हम्म।
और आपने जो एक प्रश्न पूछा कि रोकने के लिए भी हमने एक और बात ढूंढी कि भाई आप कॉन्ट्रैक्टर जो काम वायलेशन करता है लेबर एक्ट का, इस वजह से कई मौतें हो रही है। तो हमने कहा है कि आप सिर्फ कॉन्ट्रैक्टर तक ही ये सारी कार्रवाई होती है। तो हम हमने कहा है कि ये प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जो कॉन्ट्रैक्ट देने वाले हैं उन तक हमें कार्रवाई करनी है, उनको अभी हमें उन सख्त कार्रवाई करेंगे तभी ये मौतें रुकेगी, तभी ये सारा जो हम पूरे देश में जिस विषय पर चर्चा हुई वो बंद हो सकती है।
जी। हम्म। अच्छा सर, जो अ, समान काम समान वेतन पेपर में भी ऐड आ रही है, खूब सारे अखबारों में निकला है, तो क्या उस पर क्या चल रहा है? क्योंकि लोग जो है वो सफाई कर्मचारी जो है और जो और भी जो प्राइवेट सेक्टर में भी जो काम करते हैं वो भी आस लगाए बैठे हैं कि दस लाख जो कर्मचारियों को जो फ़ायदा होने जा रहा है, क्या ये सही है या वैसी हवा हवाई बातें हैं?
नहीं, अभी एक सुप्रीम कोर्ट ने भी जजमेंट दिया है कि समान काम समान वेतन, और कई कई राज्यों की कोर्टों ने भी जजमेंट दे दिया है कि ये ये लागू होना चाहिए। तो ये बात बनी है और हमारा आयोग भी ये सुझाव दे चुके हैं कि भाई ये कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम से पूरे सफाई कर्मचारी का एक्सप्लोइटेशन होता है और एक एक कॉन्ट्रैक्टर पैसा कमाता है और सारे सफाई कर्मचारी का शोषण करके तो उनको मिनिमम वेजेस नहीं मिलता है उनको पी एफ पी पी एफ नहीं काटा जाता है इंश्योरेंस नहीं किया जाता है मेडिकल चेकअप नहीं करते हैं उनको जो सुविधा जो लेबर एक्ट के उनका पूरी उनका वायोलेशन हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो हमने ये कहा है अगर उनका मॉनिटरिंग करिए अगर वो नहीं करते हैं सही तरह सफाई कर्मचारी का शोषण करते हैं तो उनका कॉन्ट्रैक्ट बंद करिए या तो आप डेली वेजेस पर लगाइए या तो आप परमानेंट करिए या तो कोई फिक्स वेतन पर उसको लगाइए ताकि उनका घर चल सके उनके बच्चे पढ़ सकें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बातें भी हम बार बार हर एक स्टेट में करते जा रहे हैं। मैं मैं जहाँ तक मानता हूँ कि आने वाले दिनों में ये बात ज़रूर ये बात सुनी जाएगी और आने वाले दिनों में जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो जजमेंट दे रही है उनके भी अमलवारी होगी।